विश्व की सबसे बड़ी उर्वरक सहकारी संस्थान इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर को ओपरेटिव लिमिटेड यानि इफको ने अपने बाववन में स्थापना डिवस के अउसर पर अपनी गुजरात की कलोल इकाई में एक कारीक्रम में अनफिल परिक्षन के लिए अपनी नैनो टेक्नोलोजी पर अधारित उटपाद रेंज की सुर्वात करने की गोशना की जिसमें फिलहाल तीन ताइप के नैनो फर्टिलाइजर को लॉंज किया नैनो नाइट्रोजन, नैनो जिंक और नैनो कॉपर जिसे जैविक तरीके से तैयार किया गया है और लिक् इस चरण के लिए इफको ने तीन प्रकार के नैनो उटपाद विक्सित किया है पहला है इफको नैनो नाइट्रोजन जिसे यूडिया के विकल्प के रूप में विक्सित किया गया है जिसका सही तरीके से प्रयोग करने पर यूडिया की खपट को 50% तक कम किया जा सकता है दूसरा उटपाद है इफको नैनो जिंक जिसे मौजूदा उपलब्द जिंक उर्वरक के विकल्प में विक्सित किया गया है इस उटपाद का केवल 10 ग्राम प्रती हेक्टर भूमी के लिए परियाप्त है और तीसरा उपद है इफको नैनो कॉपर जो पौधे को पोशन और सुरक्सा दोनों प्रदान करता है यह पौधे में हानिकाड़क कीटों के खिलाब प्रदी रोट संता भी विक्सित करता है इससे पौधे में ग्रोठ होर्मन की व्रुद्धी होती है जिससे बहुते स्वस्थ रहते हैं और विकास भी तेजी से होता है इन नैनो फर्टिलाइजर्स से होने वाले फाइडों की बात करें तो परमपरागत राशायनिक उर्वणों की तुल्ला में 50% कम खपत यानि राशायनिक खाडों की 50% की बचत पैड़ावार में 15-30% की व प्रुवाती परिक्षन के बाद इफको का लक्ष इन नैनो उत्पाड़ चुंफला में नए उत्पाडों को जोड़ना है तो इफको के इन नैनो फर्टिलाइजर्स के बारे में और कोई भी अपडेट आती हैं जैसे कि यह बाजार में कबसे अवेलेबल होगा इसकी प्रा